तो जैसा कि आप सबने टाइटल में देखा होगा आजम बात करने वाले हैं न्यू जेनरेशन मारूती जिजुकी विटारा ब्रेजा के बारे में काफी इंपोर्टेंट डिटेल्स में आप सबसे शेर करने वालों इस गाड़ी के बारे में तो अगर आप भी ये गाड़ी जो है खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाली है जैसा कि आप सब को अल्रेडी पता ही है कि वारे में इस गाड़ी का एक फेसलिफ्ट वर्जन आया था लेकिन उसमें भी इस गाड़ी के है इस पर काम करना शुरू कर दिया और यह साल के एन्ड यानि कि दिवाले के अ इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे वहीं बात करें इंजन ऑप्शन्स की तो पहले यह गाड़ी 1.5 लिटर इंजन के साथ लॉंच होगी जो की अलवेड ही हमें देखने को मिल रहा है और इस गाड़ी में हमें 104 बहच पी की पावर 138 एनम का टोक मिल जाता है और मैलेज की बात करें तो 17 के एंपियल की मैलेज मिल जाती है तो शुरुआत में यह गाड़ी जो है इसी इंजन के साथ हमें भी प्लैन कर रही है 1.5 लिटर डीजल इंजन जो की अल्रेडी हमें BS4 कंप्लाइंस के साथ देखने को मिलता था आटिका में वही इंजन जो हमें BS6 कंप्लाइंस के साथ मारूति सुजू की विटारा ब्रेजा में देखने को मिल सकता है तो यहां जो सबसे अच्छी ब मिशन की बात करें तो 5-speed manual के साथ और 4-speed automatic के साथ यह गाड़ी जो हो सकती है तो दोस्तों यह थी एक major update मारूति जुजू की विटारा ब्रेजा के बारे में जो की इस साल के end या फिर नए साल की शुरुआत में लोंच हो सकती है तो अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी और विटार ब्रेजा की हर लेटेस्ट अपडेट के लिए आप जुड़े रही हमारे चैनल के साथ तो थैंक्यू गाइस और वाचिंग इस वीडियो थैंक्यू जैहिन